ऐसी बातें हैं जो आप ठीक उल्टी करते हैं जो profitable trader या प्रोफेशनल trader करते हैं। आप ठीक रिवर्स करते हैं, ठीक उल्टा काम करते हैं। और आपको डेढ़ साल हुआ हो, आठ साल हुआ हो, दस साल हुआ, मैटर नहीं करता। अगर आप ये काम कर रहे हैं, इसको जल्दी से जल्दी सुधार लीजिए, क्योंकि स्टॉक मार्केट में ये बोलते रहने से कि मैं चार साल से हूं, दस साल से हूं, प्रॉफिटेबल नहीं हूं, नहीं होंगे प्रॉफिटेबल अगर गलतियां करते रहेंगे तो गलतियों को सुधारिए। जो मैं बता रहा हूं उसको कॉपी पेन लेके नोट कीजिए और डेली ट्रेड लेते टाइम इंप्लीमेंट करके देखिए, आप प्रॉफिटेबल हो ही जाएंगे। आपकी जो trading की कैपेसिटी है, trading का जो पोजीशंस हैं वो बेटर होने लगेंगे, प्रॉफिट्स अच्छे होने लगेंगे। देखिए, सबसे पहली गलती जो profitable trader नहीं करता है और आप करते हैं वो ये है कि जब आप लॉस में जाते हैं ना, आप पहले दस लॉट में ट्रेड करते थे, आपको लॉस हो गया पचास हजार का, अब आपने इकट्ठा क्या किया, एक लाख रुपए और, और इकट्ठा किया और अब आप ट्रेड लेने लगे बीस लॉट में। क्या किया आपने, जब आप लॉस में जाते हैं ना तो आप अपने लॉट साइज को बढ़ाते हैं, तब आप अपने कैपिटल को कहीं से भी उधारी में लेके, लाइफ की सेविंग लगा के, तब आप क्या करते हैं, अपने लॉट साइज को बढ़ाते हैं। सो that आप सोचते हैं कि मैं लॉस में गया हूं, लॉट साइज बढ़ा दूंगा, क्वांटिटी बढ़ा दूंगा तो जल्दी प्रॉफिट में आ जाऊंगा। आपका दिमाग ये कहता है कि मुझे पहले प्रॉफिट में आना है, उसके चक्कर में आप लॉट साइज बढ़ा रहे हैं। कहां बढ़ा रहे हैं? जब आप लॉस में हैं। लॉस में एक profitable trader, एक प्रोफेशनल trader कभी भी अपने लॉस होते टाइम लॉट साइज को बढ़ाता नहीं। वो क्या करता है, जब लॉस हो रहा होता है, जब लूजिंग स्ट्रीक में होता है, पता है क्या करता है, वो अपने पोजीशन को छोटा करता है, वो स्टॉप लॉस छोटा लेता है। वो पहले बीस लॉट में ट्रेड करता था तो दस लॉट में ट्रेड करेगा, अनटिल एंड अनलेस उसे ये दिखने लगता है कि लूजिंग स्ट्रीक खत्म हो रही है। उसे जल्दबाजी नहीं है कि मुझे क्या करना है, प्रॉफिट में आना है। उसे जल्दबाजी इस चीज की है कि जो मैं लॉस ले रहा हूं वो और छोटा लूं। आप क्या कर रहे हैं, दस लॉट में ट्रेड करते थे, बीस लॉट कर दिए। अब जो लॉस होगा, आपको क्यों लगता है कि पहले जो लॉस हुआ था वो रिपीट नहीं होगा? आपने क्या उखाड़ लिया? उखाड़िए तब, लॉट साइज तब बढ़ाइए जब आप प्रॉफिट कीजिए। तीन महीने ट्रेड कीजिए दस लॉट में, अगर आप ओवरऑल प्रॉफिटेबल निकलते हैं बीस कर दीजिए, पंद्रह कर दीजिए, बढ़ाइए लॉट साइज। लेकिन तब जब आप प्रॉफिटेबल हैं, जब आप लॉस में हैं, तब भाई अपने लॉट साइज को बढ़ा के क्या पाएंगे? आपको और नुकसान होगा, भारी नुकसान होगा। तो प्रोफेशनल trader ठीक उल्टा काम करता है, जब वो प्रॉफिट में होता है तो अपने लॉट साइज को बढ़ाता है, जब वो लॉस में होता है तो लॉट साइज और स्टॉप लॉस दोनों को छोटा करता है, क्योंकि उसका पहला मेन ऑब्जेक्टिव यह है कि कैपिटल को प्रिजर्व करना है, वो पहले कैपिटल को प्रिजर्व करता है। तो पहला पॉइंट ये रहा। दूसरा पॉइंट इसी से मिलता जुलता यह है कि जब आपको लॉस हो रहा होता है ना, आपने पांच सौ रुपए का स्टॉप लॉस लगाया ना, तो आप पांच सौ रुपए पे नहीं रुकते हैं। एज अ Beginner trader आप क्या करेंगे, हो सकता है छह सौ से रिवर्स कर जाए, हो सकता है साढ़े छह सौ से रिवर्स कर जाए। और जब आपको दस हजार रुपए का प्रॉफिट लेना है, जो टारगेट आपका है दस हजार, वो आप कभी नहीं लेंगे। मैं गारंटी कह सकता हूं एज अ Beginner trader, आपका जो भी टारगेट होता है आप कभी पूरा फुल फ्लेजेड टारगेट लेते ही नहीं है, उससे कम ही लेंगे। आपका प्रॉफिट टारगेट है दस हजार, आप आठ हजार पे निकालेंगे, चार हजार पे निकालेंगे, पांच हजार पे निकालेंगे, नौ हजार से जैसे ही मार्केट आठ हजार पे आया आप आठ हजार पे निकालेंगे, और कभी-कभी तो ब्रेक इवन पे भी निकाल देंगे दो हजार, क्योंकि आपके अंदर ये क्षमता ही नहीं है कि आप स्टॉप लॉस ले पाए। स्टॉप लॉस लेने की क्षमता रखिए।
प्रोफेशनल या profitable trader ठीक उल्टा करता है। आपकी साइकोलॉजी देखिए उसके अगेंस्ट कितनी चलती है। प्रोफेशनल trader हमेशा क्या कहता है, भाई पांच सौ रुपए का स्टॉप लॉस है, मैं साढ़े चार सौ रुपए पे निकाल दूंगा, लेकिन प्रॉफिट मेरा दस हजार का है, मैं ग्यारह हजार ले लूंगा, लेकिन मैं दस हजार से एक फूटी कौड़ी कम नहीं लूंगा। उसी तरीके से स्टॉप लॉस मैं पांच सौ का मैक्सिमम रखा हूं, मैं पांच सौ एक रुपए स्टॉप लॉस कभी नहीं लूंगा। मैं लूंगा तो साढ़े चार सौ लूंगा, चार सौ लूंगा या पांच सौ लूंगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है जो आपका फिक्स स्टॉप लॉस है। लेकिन वो कभी ये काम नहीं करेगा कि उसका जो फिक्स स्टॉप लॉस है उससे वो एक रुपया ज्यादा नहीं देगा मार्केट को, और जो उसका फिक्स टारगेट है उससे वो एक रुपया कम नहीं लेगा मार्केट से। आप ठीक उल्टा काम करते हैं, आप प्रॉफिट छोटा करते हैं, लॉसेस को बढ़ाते हैं। तो ये देखिए दो पॉइंट है, जब लॉस में हो तो कभी भी लॉट साइज मत बढ़ाइए, लॉट साइज बढ़ाना है प्रॉफिटेबल होइए तब बढ़ाइए। और दूसरा बात कि अगर आपको प्रॉफिट करना है तो पूरा फुल फ्लेजेड प्रॉफिट लीजिए या उससे ज्यादा लीजिए, लॉस अपने मैक्सिमम लॉस से कम ही लीजिए। ये है रिवर्स साइकोलॉजी, आपको साइकोलॉजी को चेंज करना पड़ेगा। ये चेंजेस अपने trading में लाइए, देखिए बहुत अच्छा काम होगा, बहुत आगे बढ़ेंगे, जल्दी ही प्रॉफिटेबल हो जाएंगे। अच्छा लगे तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए, ये फ्री का ज्ञान है, इसके लिए लोग बहुत बहुत चार्ज करते हैं, मैं तो फ्री में दे रहा हूं, प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.